दो साल पहले नैतिक अपनी अध्ययन के लिए दिल्ली से मुंबई जा रहा था। उसकी माँ ने उसे संपूर्ण खाने की थाली तैयार कर दी थी। उसने एक थर्मस भी ले रखा था जिसमें गर्म पानी था। उसने ट्रेन में अपनी थाली बाहर निकाली और दलिया खाने लगा। लेकिन उसने नहीं सोचा था कि ट्रेन बीच में रुकेगी और उसे एक लंबी यात्रा करनी पड़ेगी। दो घंटे बाद जब तक ट्रेन चलने लगी, उसका दलिया ठंडा हो गया था। उसने थर्मस में गर्म पानी भरा था, लेकिन अब उसका भी पानी ठंडा हो गया था। जब तक ट्रेन मुंबई पहुँची, नैतिक ने खाना भी नहीं खाया था। जब उसने अपनी माँ से मिला, वह रोता हुआ था। उसने उसे दिल्ली से मुंबई ट्रेन में खाना खाने की सलाह नहीं दी थी। उसकी माँ उसे गले लगा और कहा, जीवन में हमेशा सोच समझकर काम करें, विशेष रूप से जब आप यात्रा पर हों। नैतिक ने अपनी माँ से माफी मांगते हुए कहा, माँ, मैं अब समझ गया हूँ। उसने एक बड़ा साथी चुटकुले के साथ कहा, मैं अगले बार व्यवस्था के साथ यात्रा करूँगा और इस बार अपने मोमबत्ती का साथ भी लूँगा।